Hello everyone, welcome back to my channel my personal experience and greenery. आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि बच्चे टिफ़िन क्यों नहीं फिनिश करते हैं, इसके पीछे क्या रीजंस हो सकता है और क्या इसका solution निकाला जा सकता है। जैसा कि मेरा बेबी जो है वो लगभग लगभग डेढ़ महीने से ऊपर हो गया इसको स्कूल जाते हुए, प्ले स्कूल में जाते हुए। तो स्टार्टिंग टाइम में वो बिल्कुल भी लंच या फिर अपना टिफ़िन देखता भी नहीं था, बिल्कुल भी खाना नहीं चाहता था, पूरा का पूरा टिफ़िन बॉक्स उसका वैसे ही वापस आ जाता था। लेकिन इतने दिनों में मुझे ये समझ में आ गया है कि कब वो अपना लंच जो है वो फिनिश कर लेता है और कब नहीं फिनिश करता है। तो इसके पीछे दो रीजंस मुझे समझ में आए हैं जिसको मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और जिनके भी बच्चे छोटे हैं उनके साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि और भी बच्चों से रिलेटेड जो भी मुझे समझ में आता है मैं आपके साथ वीडियो को शेयर करूँ। तो सबसे पहला रीज़न क्या होता है कि बच्चे टिफ़िन क्यों नहीं फिनिश करते हैं? तो इसका पहला रीज़न ये है कि आप घर से ही बच्चे का पूरा पेट भर के भेजते हो, उसको इतना कुछ खिला देते हैं पेरेंट्स जो हम होते हैं कि बच्चा स्कूल जा रहा है, पता नहीं स्कूल में खाएगा कि नहीं खाएगा, तो हम इसको खूब अच्छे से खिला देते हैं। अब ऐसा अगर आप करोगे, घर पे ही उसको ब्रेकफास्ट हैवी करा दोगे या फिर ओवर खिला दोगे, बच्चे का पेट घर पे ही भर गया तो जाने के बाद तुरंत जो है स्टार्टिंग टाइम में बच्चे जो है वो एक्टिविटी में ज़्यादा उनका दिमाग लगा रहता है, तरह तरह की एक्टिविटी, टॉयज़ रहते हैं बच्चों के स्कूल में, तो बच्चों का माइंड जो है वहाँ पे लगा रहता है, तो टिफ़िन पे ध्यान नहीं जाता। इस वजह से वहाँ पे जो आया या फिर जो भी रहती हैं केयर करने के लिए बच्चों की, वो लंच बॉक्स को, टिफ़िन बॉक्स को ओपन करके रख देती हैं। मैंने जहाँ तक ये देखा है, दो तीन स्कूलों में मैं देखने के लिए गई थी जब मुझे एडमिशन करवाना था, तो मैंने ये देखा कि वो टिफ़िन बॉक्स को ओपन करके रख देती हैं जाते ही कि बच्चा एक्टिविटी या जो भी खेल रहा है, जिस चीज़ में उसका मन लग रहा है, साथ में उसके बगल में लंच बॉक्स रखा हुआ है, उसका जब भी मन करेगा तो वो थोड़ा बहुत खाने की कोशिश करेगा। और सब बच्चों के साथ यही कर दिया था कि एक दूसरे को देख के बच्चे लंच करना चाहेंगे, इस वजह से ऐसा किया था। तो रीज़न सबसे पहला ये होता है कि आप घर पे ही बच्चे का पूरा पेट भर के स्कूल में उसको भेजते हो, कुछ खिला के इतना हैवी भेज देते हो, तो इसकी वजह से भी बच्चा स्कूल में टिफ़िन अपना फिनिश नहीं करता है। दूसरा रीज़न मेरे हिसाब से ये है कि बच्चों को एक ही चीज़, बहुत सारे पेरेंट्स होते हैं कि डेली डेली उसको पराठा या फिर पूड़ी या फिर मतलब आटे का ही चीज़, यानी जैसे बच्चों का मूड चेंज कब हो जाता है समझ में नहीं आता। हमें ही एक चीज़ अगर डेली डेली खिलाया जाए तो मेरा हमारा ही मन नहीं लगेगा। तो इस वजह से बच्चों के भी लंच बॉक्स में एक तरह की चीज़ अगर आप रख के भेजोगे तो बच्चे लंच नहीं करना चाहेंगे। वो जैसे आ, पहले का टाइम कुछ और था, हमारे टाइम में हम डेली पराठा सब्जी लाते थे, कोई बात नहीं, सभी लोग ऐसे ले आते थे। लेकिन आ, आज के टाइम में सबके लंच बॉक्स में अलग अलग चीज़ें हैं, सब बच्चे एक दूसरे को देख के भी अपने पेरेंट्स से डिमांड करते हैं कि मुझे ये आज ये चाहिए, उसने टिफ़िन में ये लाया था तो मुझे ये चाहिए। तो इसकी दूसरा रीज़न ये भी है कि बच्चों को एक तरह का लंच बॉक्स आप एक तरह की चीज़ बना बना के डेली देंगे तो तब भी बच्चा लंच नहीं फिनिश करेगा। तो दो रीजन्स हो गए। अब इसके सोल्यूशन के लिए क्या करना है, मैंने क्या किया था शुरुआत में मैंने भी नभो को मतलब विपुल को उसको ब्रेकफास्ट अच्छे से करा के और स्कूल में टिफ़िन बॉक्स दे के भेजती थी तो वो भी बस एक बाइट या दो बाइट खाता था तो उसकी टीचर बोलती थी ये टिफ़िन नहीं करता है करना नहीं चाहता है और मैं भी कहती थी ये टिफ़िन नहीं करता है। तो इसके फिर मुझे समझ में आया कि जब मैं इसका घर पे ही पूरा पेट भर दे रही हूँ, अच्छे से ये खा ले रहा है तो आधे एक घंटे के बाद ही इसको कैसे पेट खाली हो जाएगा। ऐसा तो है नहीं बच्चे बहुत ज़्यादा वहाँ पे खेल कूद रहे हैं या फिर घर पे रहने का कुछ अलग ही बच्चों का तरीका हो जाता है और स्कूल में कुछ और होता है। तो ऐसा नहीं है बच्चे जाते ही घर पे भी पेट भर के खा लिए और वहाँ पे भी जाके पेट भर के खा लिए। बहुत कम बच्चे ऐसे होते हैं जो कि जो थोड़े से खाने वाले रहते हैं वो भले ही खा लें, लेकिन नॉर्मल जो बच्चे होते हैं वो ऐसा नहीं करेंगे। अगर आप घर पे उनको पूरी तरीके से पेट भर के खिला दोगे तो वो स्कूल में लंच नहीं फिनिश करेंगे। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि जो भी चीज़ें आप बच्चे को खिला रहे, ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी खिला के मत भेजिए, चाहे वो मिल्क पिला रहे हो या भी जो भी है, उसकी क्वांटिटी बिल्कुल कम कर दीजिए। यानी बस ये है बच्चे को ये मुँह में थोड़ा बहुत जाए, पेट नहीं भरना चाहिए बच्चे का। एक दो बाइट कुछ भी आप खिला दो या फिर काउ मिल्क की थोड़ी मात्रा में पिलाओ, जो भी आप खिला के भेजते हो उसकी क्वांटिटी को कम कर दीजिए, बच्चे का पेट नहीं भरना चाहिए। दूसरा रीज़न ये है, तब बच्चा स्कूल में आराम से, जैसे कि मैंने यहाँ पे वही काम किया कि मैं अपने बेबी को थोड़ी मात्रा में जो भी चीज़ें हम ब्रेकफास्ट करते थे स्टार्टिंग में, मतलब वो मॉर्निंग टाइम में बिल्कुल भी मिल्क नहीं लेता है, वो उसको नमकीन ही कुछ चाहिए, तो जो भी हम ब्रेकफास्ट करते हैं उसको एक दो बाइट मैं खिला देती हूँ और उसके टिफ़िन में मैं अलग अलग चीज़ें जो भी उसको पसंद हैं, हर दिन कोशिश करती हूँ कि उसको अलग चीज़ बना के दूँ, तो देती हूँ। तो अब वो अपना टिफ़िन एक दो बाइट बचा रहता है लेकिन वो फिनिश कर लेता है। बहुत ज़्यादा मैं टिफ़िन भी नहीं, ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा मैं कोई भी चीज़ उसको लंच बॉक्स में आप दे रहे हो तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में दे दो, तब भी बच्चा देख के घबरा जाएगा कि इतना ज़्यादा है, कैसे क्या करूँ। तो बच्चे को बहुत ज़्यादा आप टिफ़िन, ये नहीं है कि आजकल तो टिफ़िन में दो टिफ़िन, स्कूल से ये रहता है कि बच्चा दो टिफ़िन ले आए, एक में फ्रूट ले आए, फ्रूट खाने का मन करे तो फ्रूट खाए, दूसरा, लेकिन स्टार्टिंग में बच्चे खा लें वही बहुत बहुत है हम पेरेंट्स के लिए। देने को तो हम देते ही हैं, एक में फ्रूट्स दे दिया, एक में जो भी मन करेगा बच्चे का खाएगा, लेकिन बच्चे का जो जिस चीज़ में मन लगे आपको वो करना है। तो घर पे आप कम क्वांटिटी में बच्चे को खिला के भेजेंगे तो बच्चा स्कूल में जो भी चीज़ें आप देंगे वो ज़रूर खाने की कोशिश करेगा और तब आपकी ये कंप्लेन दूर हो जाएगी। दूसरा रीज़न ये है कि बच्चे को एक तरह का लंच नहीं चाहिए डेली डेली, उसको अलग अलग चीज़ें आप जब दोगे तो उसका मन लगेगा और जब उसका पेट खाली रहेगा तो वो किसी भी चीज़ को खाने की कोशिश करेगा। तो आज का मेरा वीडियो यही था कि फ्रूट्स खाने का बच्चा, बच्चे का मन करता है तो फ्रूट्स ही आप कुछ कट करके दे दो। थोड़ा सा कुछ नमक का आइटम बना के बच्चे को दे दो कि अगर वो खाने का मन है तो वो खा लिया। यानी फ्रूट्स फ्रूट्स में भी बहुत ज़्यादा हैवी चीज़ नहीं देनी है कि पूरा भर के टिफ़िन में उसके फ्रूट्स दे दिया तो ऐसे में आप वो चीज़ बर्बाद हो भी होगी और बच्चा खाएगा भी नहीं। तो मेरे हिसाब से यह है कि कुछ कोई भी चीज़ बच्चों को बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में टिफ़िन बॉक्स में भी बहुत ज़्यादा भर के नहीं देना चाहिए। थोड़ी मात्रा में आप दीजिए, अगर बच्चा आज फिनिश कर लिया तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये चीज़ उसको समझ में आ रहा है। तो नेक्स्ट टाइम में आप खुद समझ जाओगे और उस हिसाब से देना शुरू कीजिए। बहुत ज़्यादा हैवी भर के पूरा टिफ़िन को नहीं देना चाहिए बच्चों को। तो आज का वीडियो मेरा यही था कि क्या रीज़न है, मुझे ये समझ में आया और मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और जिनके भी बच्चे छोटे हैं उनके साथ आप ये शेयर भी कर सकते हैं। Thanks for watching me.